Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा। टारगेट है हम लोग का 16 फरवरी को, जी हाँ 100 में 100 टारगेट है प्यारे बच्चों। देखिए आपको कुछ भी नहीं करना, यदि आप ये घबरा रहे हैं यार गुरुजी 16 फरवरी को हमारा पेपर हुआ, हम कुछ नहीं पढ़े, हम क्या करी, तो आप जा यही पढ़ के छाप दो, आप जाइए यही पढ़ के छाप दीजिए और आपको कुछ करने की ज़्यादा ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप इसके लिए मत परेशान होइए कि नहीं सर हमें तो आप और कुछ नहीं यार, यही सब जाइएगा छाप के चलेगा। ये एकदम वायरल प्रश्न है, वायरल पेपर है। आप पिछले, मैं पिछले, अब आपके पास कितने दिन बचे हुए हैं अगर देखेंगे तो आपके पास 5 दिन बचा हुआ है। 5 दिन में हम आपको कम से कम आपको 15 सेट और करवाएंगे, 15 सेट, और बाकी इंपॉर्टेंट वीडियो मैं दे दूंगा, आपका काम खत्म। यही कर लीजिएगा, इससे बाहर आने वाले नहीं। अब डेडिकेशन के साथ पढ़िए, जितने वीडियो आ रहे हैं ये सुबह देखिए 3 शिफ्ट में मैं ये वीडियो देता हूँ, बाकी बीच में मिलते हैं। जैसे कि आपका टाइम फिक्स 6 AM पर मैं एक वीडियो प्रोवाइड करता हूँ, फिर 12 PM पर, फिर 6 PM पर, ये 3 वीडियो आपको मिलती है 3 टाइम पर, ठीक है। हिंदी की स्पेशल वीडियो क्लासेस लगती है आपके 16 फरवरी के लिए, तो ये दबा के जाइएगा। मुझसे प्रॉमिस करिए कि आप वीडियो को पूरा देखेंगे, स्किप नहीं करेंगे, क्योंकि ये वीडियो ना बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है यार। प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन ही आपके बोर्ड परीक्षा में आता है, ठीक है ना। आप ये सोच रहे हैं कि नहीं इससे बाहर कुछ आएगा, तो इससे बाहर आने वाला नहीं है। इस पेपर को सॉल्व कर लीजिएगा। उसके बाद 2022 का लगभग मैंने खत्म ही कर दिया है। अब हम लोग 2020 और 2019 का कर लेंगे, काम खत्म। 2021 में तो पेपर हुआ नहीं था, 2020 और 2019 वाला कर लेंगे, इतने में आपका पूरा पूरा हिंदी का पेपर खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। तो जाइएगा 16 फरवरी को और यही दबा के सॉल्व करके आइएगा। तो पूरा पूर्णांक कितना रहेगा, 100 अंकों का आपका हिंदी का पूर्णांक रहेगा। कितने नंबर का रहेगा देख लीजिए यहाँ पे, 100 नंबर का आपका हिंदी का पूर्णांक रहने वाला है। और जो यार लाडलो टाइम मिलेगा 3 घंटे 15 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा कि भाई साहब आपके पास 3 घंटे 15 मिनट है, आराम से आप पेपर को सॉल्व कीजिए। एकदम वायरल वाले प्रश्न है, आप जाइए छाप के आइए, आप छाप के आना है, ठीक है। डीमोटिवेट मत होइएगा, बहुत ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है। अरे गुरुजी अभी तक तो हम कुछ पढ़े ही नहीं, यार क्या करी, अरे क्या करना है, जो वीडियो पढ़ा रहा हूँ इतनी पढ़ लीजिए, काम खत्म। प्रारंभ के जो 15 मिनट मिलेंगे आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित रहेंगे। आप पहले 15 मिनट तक आप अपने प्रश्न पत्रों को पढ़िए। और संपूर्ण भाग 2 खंडों में रहेंगे, खंड क में और खंड ख में क्या रहेंगे, विभाजित रहेंगे। सभी प्रश्न करना क्या रहेगा आपके लिए, अनिवार्य रहेगा। सभी प्रश्न करना क्या रहेगा आपके लिए, अनिवार्य रहेगा। आप अपने सभी प्रश्नों को करिएगा। उसके बाद सबसे पहले खंड क शुरू होगा, जो कि आपका 50 अंकों का रहेगा, जो कि कितने अंकों का रहेगा आपका, 50 अंकों का रहेगा। कितने नंबर का रहेगा, 50 नंबर का रहेगा।
प्रश्न नंबर एक का क्या यहाँ पे पंडित प्रताप नारायण मिश्र द्वारा संपादित पत्रिका है। पंडित प्रताप नारायण मिश्र द्वारा संपादित पत्रिका है। देखिएगा हर एक क्वेश्चन का हम लोग एक्सरे करेंगे भाई साहब, एक क्वेश्चन से कई सारे आंसर वहां से निकालने वाले हैं। मैं ऐसा नहीं दूंगा कि बकवास करूंगा मैं चला जाऊंगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, पूरा पूरा एकदम ऑथेंटिक जानकारी देंगे हंड्रेड परसेंट जो पेपर में आए। तो पंडित प्रताप नारायण मिश्र का संपादित पत्रिका कौन सी है, नोट कर लीजिए। यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा आपका तेरह वाला ब्राह्मण, क्या है ब्राह्मण आपका हो जाएगा। अब बात करेंगे ये सर आनंद कादम्बिनी किसकी है, आनंद कादम्बिनी किसकी है, तो ये किसकी है याद कर लीजिए, ये बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन के, किसकी है, बद्री नारायण चौधरी, चौधरी चौधरी यानी कि प्रेम घन की है, प्रेम घन की है, प्रेम घन की है। फिर है हिंदी प्रदीप, हिंदी प्रदीप किसका है नोट कर लीजिए, बाल कृष्ण भट्ट का है। किसका है, बाल कृष्ण भट्ट का है। लाड लो छाप दीजिएगा, ठीक ना, बाल कृष्ण भट्ट का यार कुछ भी नहीं यार, बहुत ज्यादा चिंता आप मत करिएगा। दीनमान किसका यार बता दीजिए, दीनमान किसका है, दीनमान अज्ञेय का है। दीनमान किसका है, अज्ञेय का। अज्ञेय का पूरा नाम क्या है, तो टी आप याद कर लीजिए कि अज्ञेय का है। अब फिर से याद करिए हमारे साथ, आंख बंद करके सीधा सुनिए। पंडित प्रताप नारायण मिश्र का संपादित पत्रिका कौन सी है, ब्राह्मण है। आनंद कादम्बिनी किसकी है, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन की है। हिंदी प्रदीप किसकी है, बालकृष्ण भट्ट की है। दीनमान किसका है, अज्ञेय जी का है, अज्ञेय जी का है। इतना हो गया। उसके बाद यहाँ पे ख वाला क्वेश्चन है, ख वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पे बोलिएगा, रामचंद्र शुक्ल की रचना है। रामचंद्र शुक्ल की रचना कौन सी आपको बताना चलिए, रामचंद्र शुक्ल की रचना कौन सी है, साहित्य लोचन, साहित्य सहचर, त्रिवेणी, आलोचक की आस्था। तो रामचंद्र शुक्ल की रचना कौन सी आपको बताना है। ख का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, त्रिवेणी। त्रिवेणी किसकी है, तो त्रिवेणी है रामचंद्र शुक्ल की रचना है, रामचंद्र शुक्ल की है। तो साहित्य लोचन किसका है, आप तो बता दिए कि रामचंद्र शुक्ल का त्रिवेणी है। अगर आपके बोर्ड एग्जाम में साहित्य लोचन वाला क्वेश्चन पूछ लिया तो कहां से देंगे आंसर, तो मैं बता रहा हूं ना, आंसर नोट कीजिए। श्याम सुंदर दास का है, किसका है, श्याम सुंदर दास का है। किसका है, श्याम सुंदर दास का है। साहित्य सहचर किसका है, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। किसका है, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। आलोचक की आस्था किसकी है? डॉक्टर डॉक्टर नगेंद्र की है। किसकी है? डॉक्टर नगेंद्र की है। नोट कर लीजिए। रामचंद्र शुक्ल की रचना है त्रिवेणी है, रामचंद्र शुक्ल की रचना है लाडलो। साहित्य लोचन किसकी है? श्याम सुंदर दास की है। नोट कर लीजिए। साहित्य सहचर किसकी है? डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की है। त्रिवेणी किसकी है? रामचंद्र शुक्ल की है। आलोचक की आस्था किसकी है? डॉक्टर नगेंद्र की है। अब बताइए, आपको मैं यहाँ पे सारा सारा करवा रहा हूँ, नहीं बताइए मैं छोड़ दे रहा हूँ क्या यार? सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप तो आपके हाथों से सब्सक्राइब हो जाना चाहिए यार, कुछ भी करिए उसके साथ, मुझे नहीं सुनना, हो जाना चाहिए। कर्मभूमि किस विधा की रचना है यार, बताइए ना, कर्मभूमि किस विधा की रचना है यार? उपन्यास है क्या? बिल्कुल सही सोच रहे हैं कि कर्मभूमि उपन्यास है। कर्मभूमि क्या है? उपन्यास। अब कहेंगे सर जी उपन्यास को कैसे याद करें? याद करिए उपन्यास, उपन्यास, उपन्यास किसका है? कर्मभूमि का, याद रखना कर्मभूमि का है। ये तो बता दिए कि उपन्यास ये कर्मभूमि उपन्यास विधा की रचना है। इसके रचनाकार कौन है? अगर ये पूछ लेगा तो इसके रचनाकार कौन है? कर्मभूमि एक उपन्यास है, लेकिन इसके रचनाकार कौन है? कौन रचना मतलब कौन इसको लिखा, कौन इसको लिखा? प्रेमचंद्र ने लिखा। किसने लिखा था? प्रेमचंद्र ने लिखा था। किसने लिखा था? नोट कर लीजिए, प्रेमचंद्र ने लिखा था। तो कर्मभूमि क्या है? उपन्यास है। किसने लिखा था? किसने लिखा था? तो लिखने वाले जो थे, नोट कर लीजिए, लिखने वाले कौन थे? प्रेमचंद्र थे। दिमाग में बैठा लीजिए, प्रेमचंद्र थे। क्लियर है? उसके बाद है यहाँ पे नीचे आइए, भाग्य और पुरुषार्थ के लेखक हैं। भाग्य और पुरुषार्थ के लेखक हैं जैनेन्द्र कुमार, श्याम सुंदर दास, गुलाब राय, विद्या निवास मिश्र। तो पुरुषार्थ, भाग्य और पुरुषार्थ के लेखक कौन है? दबा दीजिए क्वेश्चन को, बहुत इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है, इससे बाहर आपके बोर्ड परीक्षा में एक भी क्वेश्चन आने वाला भी नहीं है। भाग्य और पुरुषार्थ के लेखक कौन है? भाग्य और पुरुषार्थ के लेखक हैं जैनेन्द्र कुमार। बहुत अच्छा सोच रहे हैं, जैनेन्द्र कुमार किसके हैं? भाग्य और पुरुषार्थ के लेखक हैं। जैनेन्द्र कुमार भाग्य और पुरुषार्थ के लेखक हैं। एक मैं क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूं, अशोक के फूल बता दीजिए, अशोक के फूल के लेखक कौन है? अशोक के फूल के लेखक कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में आ जाना चाहिए, कुछ भी हो जाए कमेंट बॉक्स में आ जाना चाहिए। बाकी तो मैं रिप्लाई देने के लिए बैठा रहता हूं आपका, दिन भर बैठे हैं हम, तो बेरोजगार हैं, हम आपका रिप्लाई देंगे, टेंशन मत लीजिए। यहाँ पे अंगा वाला है, महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित पत्रिका। चलिए छापिए क्वेश्चन का आंसर। महादेवी प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित पत्रिका कौन सी है? कवि वचन सुधा है, उचित वक्ता है, भारत मित्र है या फिर सरस्वती है? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित पत्रिका का आपको नाम बताना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सरस्वती। सरस्वती भाई साहब किसका है? सरस्वती लाडलो है महावीर प्रसाद द्विवेदी का।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन क्वेश्चन को आप तैयार करके जाइएगा, बोर्ड में से बाहर आने वाला नहीं है। अगर आपको डर लग रहा है तो डरिए मत, बहुत हवा नहीं एग्जाम, आप पास हो जाएंगे। डर के आगे जीत है, डर के आगे जीत है। चलिए बताइए, डर के आगे जीत है, कमेंट बॉक्स में भर दीजिए। पद्मावत का रचना काल है, पद्मावत का रचना काल कौन है? आदिकाल है, भक्तिकाल है, रीतिकाल है या फिर आधुनिक काल है। तो पद्मावत, पद्मावत, पद्मावत किस काल की रचना है? तो पद्मावत है भक्ति काल की। किसकी है? भक्ति काल की रचना क्या है? पद्मावत है। भक्ति काल की रचना क्या है? पद्मावत है। अब बात करेंगे रचनाकार कौन है। <laughs> अगर आप तो बता दिए गुरुजी भक्ति काल का है, लेकिन रचनाकार का नाम कौन बताएगा? कौन बताएगा? हम बताएंगे। लिख लीजिए, नोट करिए क्या है पद्मावत का नाम। मतलब पद्मावत जो है भक्तिकाल की रचना है, इसके रचनाकार हैं मलिक मोहम्मद जायसी। कौन है भाई साहब? मलिक, मलिक मोहम्मद, मोहम्मद जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी जो है, मलिक मोहम्मद जायसी जो है यह पद्मावत के रचनाकार हैं। पद्मावत के रचनाकार कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी हैं। यह किस काल का है? तो यह है भक्ति काल का है। किस काल का है? भक्ति काल का है। सरोज स्मृति के रचयिता हैं। सरोज स्मृति के रचयिता कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर देना है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा या अज्ञेय। तो सरोज स्मृति के जो रचयिता हैं वो हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो है सरोज स्मृति के रचयिता हैं। सरोज स्मृति के रचयिता कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। किसके हैं? सरोज स्मृति के रचयिता हैं। इसकी रचना जो है किस सन में हुई थी? तो इस रच, जो रचना है यह 1935 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। कब प्रकाशित हुई थी? अब ये मत सोचिए, देखिएगा आप लोग डीमोटिवेट बहुत है, मुझे पता है आप लोग डीमोटिवेट बहुत हैं। आप जब किताब खोल रहे हैं तो आपको चीज़ें याद नहीं हो रही है और आप घबरा रहे हैं। घबराइए मत, किसी चीज़ को याद करने की टेक्निक अगर अगर आपको याद नहीं हो रहा तो मुझसे बताइए, मैं आपको बता दूंगा कि एक रात में चीज़ों को याद कैसे किया जाता है। हम्म, एक रात में चीज़ों को कैसे याद किया जाता है, इसका ट्रिक कौन बताएगा भाई? आपका भाई, आपका एजुकेटर सी मिश्रा बताएगा। चिंता मत करिए, पेपर तो आने दीजिए, पेपर तो आने दीजिए, ऐसी ऐसी ट्रिक आपको बताएंगे ना, दबा के नंबर आएगा, चिंता मत करिएगा। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। उसके बाद यहाँ पे ग, ग क्या है? निम्नलिखित कवियों में से कौन छायावादी कवि नहीं है? निम्नलिखित कवि, निम्नलिखित कवियों में से कौन छायावादी कवि नहीं है? नागार्जुन, सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा। निम्नलिखित कवियों में से कौन छायावादी कवि नहीं है आपको बताना है। तो इसमें से छायावादी कवि कौन नहीं है लाडलो बताइए। तो जो नागार्जुन है यह छायावादी कवि नहीं है, यह छायावादी कवि नहीं है, नागार्जुन छायावादी कवि नहीं है। तो सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, ये तीनों के तीनों छायावादी कवि हैं, लेकिन नागार्जुन छायावादी कवि नहीं है। अब आपको यही याद नहीं करना कि ये छायावादी कवि नहीं है। अगर ये पता होता कि ये कौन से वादी कवि हैं तो आप ये बता दिए होते कि ये छायावादी कवि नहीं है। तो नागार्जुन कौन से वादी कवि हैं, कौन से वादी कवि हैं, कवि हैं, कमी नहीं, माफ कर दीजिए, टंग से मिस्टेक हो जाता है, ज़्यादा बोल देते हैं मुझे लगता है, अब हम ज़्यादा नहीं बोलेंगे, हम गुस्सा हो जाएंगे, ठीक है ना। नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, ये है प्रगतिवादी हैं। कौन है? प्रगतिवादी हैं। प्रगतिवादी कवि कौन है? नागार्जुन साहब जी हैं। नागार्जुन साहब जी कौन है? प्रगतिवादी कवि हैं। एग्जामिनर चाचा यहीं से क्वेश्चन देगा, एग्जामिनर चाचा यही से क्वेश्चन बनाएगा, देख लीजिएगा। अब जाइएगा एग्जामिनर चाचा के क्वेश्चन को करके आइएगा, कुछ भी हो जाए आप लोग फोड़ के आएंगे। रीतिकाल के किस कवि ने वीर रस में रचना की है? रीतिकाल के किस कवि ने वीर रस में रचना की है, आपको बताना है। क्या वो घनानंद है या पद्माकर है? अरे नहीं नहीं, बिहारी है, नहीं, हाँ भूषण है। वीर रस के रीतिकाल के किस कवि ने वीर रस की रचना की है? अब वीर रस में रचना किए हैं और रीतकाल के कवि हैं, रीतकाल के कवि हैं। सबसे पहले याद कीजिए रीतकाल के कवि कौन है, रीतकाल के कवि कौन है? तो रीतकाल के कवि हैं भूषण। कौन है? भूषण। भूषण रीतकालीन कवि हैं। और जो भूषण भाई साहब हैं ये क्या किए हैं? तो ये किए हैं रीतकाल को वीर रस में रचना किया है। रीतकाल को वीर रस में किसने किया है? भूषण ने किया है। अगला क्वेश्चन है, तार सप्तक के संपादक थे। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में छापिए, मैं आपके क्वेश्चन का वेट कर रहा हूं आंसर का, कि तार सप्तक के संपादक कौन थे? क्या गे थे, धर्मवीर भारती थे, दिनकर थे या गिरिजा थे? तो तार सप्तक के जो संपादक थे वो थे अज्ञेय जी। कौन थे? अज्ञेय जी आपके तार सप्तक के संपादक थे। कौन थे? अज्ञेय जी थे। इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन नोट कर लीजिए, इससे बार आपके पेपर में आने वाला नहीं है, मैं याद कराते हुए चले जा रहा हूं। मुझे नहीं लगता कि इतना डीपली आपको पढ़ाया गया होगा, वो भी प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चन। आपको बस ये दे दिया जाता है, चार प्रश्न उठाएंगे दे देंगे, कहेंगे यही इंपॉर्टेंट पढ़ लीजिए। चार प्रश्न से कभी उखड़ेगा आपका नहीं यार, पूरा पूरा पेपर पढ़िए तब उखड़ने वाला है। ऐसा वीडियो आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगा। दस हजार आप लोग पढ़ रहे हो ना, बहुत है, बहुत सुकून मिलता है यार। दस हजार बच्चे पढ़ रहे हैं ना, आप लोग का इतना अच्छा अच्छा कमेंट होता है कि यार दिल खुश हो जाता है। जो मुझसे हेट करते हैं उनके लिए भी मेरा प्यार है, और जो मुझसे प्यार करते हैं उनके लिए भी मेरा प्यार है। सब लोग बराबर हैं यार। Love you all student, love you. अगला यहाँ पे।
फाइव इंटू टू यानी कि टेन अंकों का यहाँ पे क्वेश्चन है, टेन अंकों का यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ पे पांच प्रश्न बनेंगे, दो नंबर मिलेगा। कुछ भी लिखेंगे तो पांच अंक तब भी मिलेगा, कुछ भी लिखेंगे तब भी पांच नंबर मिलेगा। ये हाई फाई कॉपी नहीं जस्ती, इतना मत ध्यान दीजिएगा, आप पहले से टेंशन मत लो यार। एग्जामिनर चाचा खुद सोचता है कि यार बच्चा पास हो जाए, पास हो जाए। आप लिखेंगे तो एग्जामिनर चाचा खुद तो आपको पास कर देगा। तो आप लिखने का सहूर डालिए कि लिखा कैसे जाएगा, ठीक है ना। दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। पांच प्रश्न बनेंगे, दो अंक मिलेगा। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे पद्यांश क्या है, कई बार ये रिपीटेड किया गया है, कई बार रिपीट किया जा रहा है। जो रिपीट किया जा रहा है वो याद हो गया होगा अब तक आपका, जो हमसे पढ़ रहे हैं डेली डेली उनका याद हो गया होगा। जन का प्रवाह अनंत होता है, सहस्त्रों वर्षों से भूमि के सात राष्ट्रीय जन ने तदात्म प्राप्त किया है। जब तक सूर्य की रश्मियां नित्य प्रातःकाल भुवन को अमृत से भर देती हैं, तब तक राष्ट्रीय जन का जीवन भी अमर है। इतिहास के अनेक उतार चढ़ाव पार करने के बाद भी राष्ट्र निवासी जन नई उठती लहरों से आगे बढ़ने के लिए अजर अमर हैं। नीचे आ जाइए। संततवाही जन का संततवाही जीवन नदी के प्रवाह की तरह है, जिसमें कर्म और श्रम के द्वारा उत्थान के अनेक घाटों का निर्माण करना होता है, निर्माण करना होता है। अब यहां से आप पहले ये देखिएगा, अगर आप पद्यांश को सॉल्व कर रहे हैं तो सॉल्व करने की टेक्निक समझिएगा, हम आपको टेक्निक समझाते हैं। देखिए यार, मैं तो आराम से कुर्सी पे बैठा हूँ यहाँ पे लगा के, कोई चिंता नहीं है। बस यही चिंता है कि मेरे लाडले पास हो जाए, जितने भी हैं हमारे छात्र छात्राएं वो पास हो जाए, काम खत्म। इसी बात की चिंता रहती है। बाकी तो यार व्यूज आएंगे, लाइक आएंगे, सब्सक्राइब आएंगे, आप सब्सक्राइब करके जाओगे। अगर कंटेंट अच्छा रहा तो सब्सक्राइब कर देंगे, हमें सब्सक्राइब बोलने की जरूरत नहीं है, तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए, तो आपको सबसे पहले करने का तरीका मालूम होना चाहिए। अब यहाँ पे है पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम। एक काम करिएगा, एक काम ये करिएगा कि जितने भी पद्यांश हैं, जितने भी क्या है भाई साहब आपके पद्यांश हैं, पद्यांश ही तो है ना, सॉरी गद्यांश है, जितने भी गद्यांश और पद्यांश है, गद्यांश और पद्यांश है, उन सभी के पाठ का नाम और लेखक का नाम याद कर लीजिए। इतना आप कर लोगे कि नहीं पहले ये बताइए, इतना तो कर सकते हो ना, इतना कर लिए तो काम हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम तब ऐसे करोगे, ऐसे ऐसे ऐसे, कैसे देखिएगा, जैसे कि आप ढूंढिएगा क्लू, जैसे आपको याद हो गया, याद हो गया कि राष्ट्र के स्वरूप के लेखक हैं वासुदेव शरण अग्रवाल हैं, वासुदेव शरण अग्रवाल हैं। अब आप इसमें देखेंगे कि शीर्षक कौन है, शीर्षक मतलब पाठ का नाम होता है। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे राष्ट्रीय आया है, क्या आया है, राष्ट्रीय आया। चलिए एक यहाँ पे हो गया, फिर यहाँ पे राष्ट्र शब्द जुड़ा है, यहाँ पर भी राष्ट्र शब्द जुड़ा है, क्लियर है। और नीचे आएंगे और नीचे आएंगे तो आपका यहाँ पर भी राष्ट्र शब्द नीचे नहीं ऊपर ही है।
तो राष्ट्र जुड़ा है। अब ये समझ लीजिए, अगर राष्ट्र राष्ट्र दिखाई दे रहा है, राष्ट्र राष्ट्र दिखाई दे रहा है, तो पाठ का शीर्षक है राष्ट्र का स्वरूप। क्या है? राष्ट्र का स्वरूप है, राष्ट्र का स्वरूप है। और राष्ट्र के स्वरूप के लेखक कौन है? वासुदेव शरण अग्रवाल है। वासुदेव, वासुदेव शरण अग्रवाल है, वासुदेव शरण अग्रवाल है। तो पाठ का शीर्षक क्या हो गया? पाठ का शीर्षक हो गए आपके डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल हो गए। डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल क्या हो गए? ये हो गए लेखक के नाम, और शीर्षक कौन है? राष्ट्र का स्वरूप है। तो वैसे तो आपका याद हो गया, याद हो गया कि नहीं? अब ये बताइए, ये तो ट्रिक है ना, ये तो ट्रिक है ना याद करने का। अब यहाँ पे है जन का प्रवाह का आशय लिखिए। जन का प्रवाह का आशय आपको लिखना है। जन का प्रवाह क्या होता है, आशय लिखना है। जन के प्रवाह का मतलब क्या होता है? तो जन का प्रवाह अनंत होता है। पहले वाले का यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर है छाप डालिए। पहले वाले क्वेश्चन के यहाँ पे आंसर है छाप डालिए। पहले वाले क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे है छाप डालिए। ये छापने वाले क्वेश्चन का आंसर है भाई साहब, आप लोग छाप डालना है, इससे बाहर आने वाला नहीं है। मैं कहता हूँ ना आपको सिंपल से सिंपल तरीका बताएंगे, बिना पढ़े, बिना पढ़े जाके छाप के आएंगे, देख लीजिएगा। लेकिन थोड़ा सा सहूर होना चाहिए बनाने का। पता लगा गुरुजी वो बताए थे साहब को ट्रिक आप करके आए नहीं, फिर आके गाली देंगे, अरे गुरुजी का आप बता के गए थे। हाँ मुझे पता है कमेंट बॉक्स में भरेगा। आप 16 फरवरी को जब शाम को लौट के आएंगे ना 5 बजे, तो बहुत सारे बच्चे कहेंगे गुरुजी आपका क्वेश्चन एक भी नहीं फंसा। अरे काहे नहीं फंसेगा यार, पूरा आप पढ़ के तो जाएंगे, एक वीडियो से कुछ होने वाला नहीं है, कम से कम 5 वीडियो देख के जाइएगा, आप पास होकर आएंगे, ठीक है ना। भूमि के साथ किसने तदात्म प्राप्त किया है? भूमि के साथ किसने तदात्म प्राप्त किया है? नीचे देखिएगा, इसका क्वेश्चन का आंसर है, आ, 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 झांक लीजिए, ए, आ दे, आ दे। सहस्त्रों वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तदात्म प्राप्त किया है। क्या हम क्वेश्चन का आंसर बाहर से ला रहे? नहीं, इसी में बना के लिखिएगा, बना के लिखना है। हमारे वीडियो को वही देखिए, अभी के लिए ये वीडियो जो कुछ नहीं पढ़े हैं, ठीक है ना, उनके लिए काफी सफिशियंट रहेगा। जन का जीवन किस तरह है, जन का जो जीवन है किस तरह है, तो नीचे देखेंगे जन का जीवन किस तरह है, तो यहाँ पे जीवन है, जन का संतत वाही जीवन नदी के प्रवाह की तरह है। देखिए सारे का क्वेश्चन का आंसर मिलता चला जा रहा है और आप हल करते चले जा रहे हैं। मुझे पता है कि आप लोग हल करते चले जा रहे हैं, आपको ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है, आप लोग सॉल्व करते हुए चले जा रहे होंगे। उसके बाद आ जाइए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। रेखांकित अंश की व्याख्या मतलब आपको बढ़ा चढ़ा के लिखना है। अब बढ़ा चढ़ा के कहाँ से कहाँ तक लिखना है, बढ़ा चढ़ा के कहाँ से कहाँ तक लिखना है, देखिए यहाँ से यहाँ तक है।
जन का प्रवाह अनंत होता है, सहस्त्रों वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तदात्म प्राप्त किया है। जन का प्रवाह अनंत होता है, सहस्त्रों वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने क्या प्राप्त किया है, तदात्म प्राप्त किया है। ये यहां से यहां तक आपको बताना है। तो इसका मतलब ये हो जाएगा, रेखांकित अंश में लेखक जी कहते हैं कि जन का प्रवाह अनंत होता है और नदी के प्रवाह के समान राष्ट्र के निवासी भी अनंत काल से भूमि अथवा राष्ट्र में आते रहते हैं और और यही कारण है कि हजारों वर्षों से भूमि के साथ यहां पर जन का संबंध बना हुआ है। बस नीचे जाए, आ जाइए यहाँ पे। अब नीचे है अथवा में, नीचे है अथवा में। अब सबसे पहले मैंने आपसे बोला था कि आप लोग पाठ का नाम और लेखक का नाम याद कर लीजिएगा। जितने भी गद्यांश है उन गद्यांशों के पाठ के नाम और लेखक के नाम आपको अब तक याद हो गए होंगे, क्योंकि आपने मुझसे प्रॉमिस किया है तो आप याद कर लिए होंगे, मुझे पता है। तो सबसे पहले बताइए भाषा और आधुनिकता। जो भाषा और आधुनिकता है ये किसका है? भाषा और आधुनिकता किसका है? तो भाषा और आधुनिकता है प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का है। अब कैसे जानेंगे कि ये भाषा और आधुनिकता का है? बहुत बड़ा फैक्टर होता है। तो यहाँ पे देखिए भाषा शब्द का प्रयोग किया गया है, यहाँ पर भाषा शब्द का प्रयोग किया गया है, यहाँ पर भी भाषा शब्द का प्रयोग किया गया है, और देखेंगे तो और कहीं ना कहीं किसका प्रयोग किया गया है, भाषा शब्द का प्रयोग किया गया है। जब भाषा भाषा दिखाई दे रहा है यानी कि ये कहाँ से लिया गया है, भाषा और और आधुनिकता से लिया गया है, आधुनिकता से लिया गया है। जिसके लेखक कौन है, जिसके लेखक कौन है, नोट कर लीजिए, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी हैं, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी हैं। जिसके लेखक कौन है, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी हैं। क्लियर है। अब यानी कि पाठ के शीर्षक कौन है, भाषा और आधुनिकता है। लेखक कौन है, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी हैं। कौन है, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी हैं। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, मैं आशा करता हूँ यहाँ तक आपको आ गया होगा। उसके बाद यहाँ पे है पाठ का शीर्षक एवं लेखक का नाम लिखिए। अब पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखना है तो पाठ का शीर्षक क्या है, मैंने आपको बता दिया, भाषा, भाषा और आधुनिकता, भाषा और आधुनिकता, ये क्या है, पाठ का शीर्षक है। लेखक का नाम क्या है, भाषा और आधुनिकता के शीर्षक लेखक कौन है, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी हैं, प्रोफेसर जी सुंदर सुंदर रेड्डी हैं, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी हैं। दबा दीजिएगा इस क्वेश्चन का आंसर भाई साहब, यहां से आने वाला नहीं है लाडलो, जाइएगा छापिएगा मेरे प्यारे। भाषा किसका अटूट अंग है? अब इसका ढूंढना शुरू करेंगे। भाषा देखिए अटूट अंग जहां पे लिखा होगा वही इसका आंसर होगा। अब ढूंढिए ढूंढिए, यहाँ पे अटूट अंग लिखा हुआ है, यानी कि भाषा स्वयं संस्कृति का एक अटूट अंग है। बस यही इसका क्या हो जाएगा, सेकंड वाला आंसर हो जाएगा। भाषा स्वयं संस्कृति का एक क्या है, अटूट अंग है। बस काम खत्म। किसकी गति विज्ञान की प्रगति के साथ जोड़ी जाती है? अब वहां पर ढूंढने का तरीका क्या है, गति ढूंढिए, विज्ञान ढूंढिए, प्रगति ढूंढिए और जोड़ी ढूंढिए। ये कोई ना कोई लाइन में जरूर दिखा होगा। अब ऊपर जाएंगे तो यहां देखिए गति लिखा है, विज्ञान लिखा है, प्रगति लिखा है और जोड़ी लिखा है। तो उसकी गति विज्ञान के प्रगति के साथ जोड़ी जाती है। और किसकी गति विज्ञान के प्रगति के साथ जोड़ी जाती है? तो संस्कृत की गति, देखिए यहाँ पे संस्कृत की गति जो है वो विज्ञान की प्रगति के साथ जोड़ी जाती है। संस्कृत परंपरा से निश्रित होने पर भी परिवर्तनशील और गतिशील है और इस संस्कृति को ही हाईलाइटेड किया जा रहा है, टारगेट संस्कृत को ही टारगेट किया जा रहा है। संस्कृत गति विज्ञान की प्रगति के साथ जोड़ी जाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे किसकी के स्थान पे लिख देंगे संस्कृत। संस्कृत की गति विज्ञान के प्रगति के साथ जोड़ी जाती है। चौथा वाला है सांस्कृतिक हलचलों, सॉरी सांस्कृतिक हलचलें किसके लिए पर्याप्त नहीं है? सांस्कृतिक हलचलें किसके लिए पर्याप्त नहीं है? नीचे आएंगे तो यहां पर दिया रहेगा कि सांस्कृतिक हलचलों को शाब्दिक रूप देने के लिए भाषा के परंपरागत प्रयोग पर्याप्त नहीं है। चौथे का आंसर है, छाप लीजिए, चौथे का आंसर है। लास्ट वाला यहाँ पे खत्म होगा क्या? नहीं। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। भाषा स्वयं संस्कृति का एक अटूट अंग है, इसको आप बढ़ा चढ़ा के लिख दीजिएगा। क्या लिखेंगे? लेखक कहना चाहता है कि भाषा संस्कृत का अंग है। अंग मतलब जैसे कि हम लोगों का अंग क्या है, हाथ, पैर, नाक, मुंह, कान अंग है। उसी प्रकार भाषा संस्कृत का क्या है, अंग है, क्योंकि संस्कृत की अभिव्यक्ति का माध्यम भाषा ही है। क्योंकि संस्कृत की अभिव्यक्ति का माध्यम क्या है, भाषा ही है।
समझ में आ रहा है? नीचे आ जाइए आप लोग, नीचे आ जाइए। गद्यांश खत्म कर दिया, बात करेंगे पद्यांश की तरफ। आपके यहाँ पे दस नंबर का पद्यांश है, क्या है? दस नंबर का भाई साहब ये पद्यांश है जो कि आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा, इसलिए इस पद्यांश को आप दबा के आप लोग सॉल्व कर लीजिए, हल कर डालिए। इससे बाहर आपके क्वेश्चन आने वाले नहीं हैं, इससे बाहर आपके क्वेश्चन आने वाले नहीं हैं। तो ये काफ़ी कहीं ना कहीं क्या है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्या है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दुख की पिछली रजनी बीच विकसता सुख का नवल प्रभात, एक पर्दा यह छीना लील छिपाए है जिसमें सुखगात। जिसे तुम समझो, जिसे तुम समझे हो अभिशाप, जगत की ज्वालाओं का मूल, इस का वह रहस्य वरदान कभी मत जाओ भूल। अब यहाँ पे है कवि और कविता का नाम लिखना है, तो इस पे थोड़ा आपको मेहनत करना है पद्यांश पे। इस पे कोई ट्रिक ज़्यादा अप्रोच नहीं करेगा, हाँ थोड़ा सा मैं ट्रिक बताऊंगा अप्रोच काम करने का। तो कवि है, कवि कौन है? जयशंकर प्रसाद है। इसके कवि कौन है? जयशंकर प्रसाद है। ये इंपॉर्टेंट है, आप स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, ज़्यादा बेहतर रहेगा। और ये आप तैयार कर लीजिए, खुद से तैयार कर लीजिए। जयशंकर प्रसाद है और कहाँ से लिया गया है? श्रद्धा मनु से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? श्रद्धा मनु से लिया गया है, श्रद्धा मनु से लिया गया है। अब याद करने का अप्रोच क्या रहेगा, आप कैसे पहचानेंगे कि सर ये श्रद्धा मनु से है कि नहीं, इसके लेखक जयशंकर प्रसाद है कि नहीं? आपको ये तो याद हो गया होगा कि हाँ श्रद्धा मनु के लेखक जयशंकर प्रसाद हैं। तो आप जब क्वेश्चनवा में झांकेंगे तो यहाँ पे श्रद्धा लिखा रहेगा या मनु लिखा रहेगा। और जब श्रद्धा लिखा रहे, मनु लिखा रहे, तो सीधा डालिए श्रद्धा मनु। और श्रद्धा मनु के लेखक जयशंकर प्रसाद हैं। तो ये ट्रिक काम किया कि नहीं, ये ट्रिक काम किया कि नहीं, आप कमेंट बॉक्स में दबाइए अपने कमेंट को। हाँ सर ये ट्रिक काम किया, अब हम इस ट्रिक को लगा के कर लेंगे। चलिए तो इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, वैसे इसका नेक्स्ट वीडियो में सोल्यूशन दूंगा। उसके बाद एक यहाँ पे है, इसके बाद एक यहाँ पे है पद्यांश है क्या, सुख भोग खोजने आते सब आए तुम करने सत्य खोज, जग की मिट्टी के पुतले जन तुम आत्मा के मन के मनोज, जड़ता हिंसा स्पर्धा में भर, जड़ता हिंसा स्पर्धा में भर, चेतना अहिंसा नर्मोज, पशुता का पंकज बना दिया तुमने मानवता का सरोज, तुमने मानवता का सरोज। यहाँ पे बोला गया है कि कवि और कविता का शीर्षक बताइए, कवि का नाम नोट करिए, कवि का नाम नोट करिए, कवि का नाम नोट करना है। कौन है यहाँ पे कवि का नाम? सुमित्रा नंदन पंत है। कौन है? सुमित्रा नंदन पंत है, सुमित्रा नंदन पंत है। कविता का शीर्षक क्या है? बापू के प्रति, बापू के प्रति, बापू के प्रति। क्लियर है? एक काम करते हैं यार, ऊपर वाले में कुछ क्वेश्चन करवा देते नहीं तो आप हदास, हताश, सॉरी हताश यहाँ पे ना हताश हो जाएंगे, माफी चाहेंगे, टंग से मिस्टेक हो गया, हताश हो जाएंगे। उसके बाद देखिए ऊपर आइए, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, श्रद्धा किसके हताश मन को प्रेरणा दे रही है? जो श्रद्धा है किसके मन के हताश को प्रेरणा दे रही है? श्रद्धा मनु के मन को, श्रद्धा मनु के मन को प्रेरणा दे रही है। श्रद्धा किसके हताश मन को प्रेरणा दे रही है? श्रद्धा मनु के हताश मन को प्रेरणा दे रही है, मनु के हताश को प्रेरणा दे रही है। रजनी किसका प्रतीक है? रजनी किसका प्रतीक है? तो रजनी का मतलब दुख होता है। क्या होता है? दुख होता है। सुख का नवल प्रभात कब आता है? ऊपर देखिएगा, ऊपर देखिएगा, दुख की पिछली रजनी बीच विकसता सुख का नवल प्रभात। जिस प्रकार, जिस प्रकार सूर्यास्त के बाद रात के बाद दिन आता है, उसी प्रकार हमेशा दुख के बाद मनुष्य के जीवन में सुख आता है। कभी भी हमेशा किसी भी मनुष्य के पास दुख नहीं रह सकता और न ही कभी किसी एक मनुष्य के पास सुख रह सकता है। दुख सुख दोनों के पैरेलल, जिस प्रकार हम लोगों के रात होता है दिन होता है, दिन होता है रात होता है, इसी प्रकार हमारे जीवन में कभी दुख आएगा कभी सुख आएगा। आप देखते होंगे बहुत बच्चे मिलते हैं 12th में, 12th में अभी 12th का जब हाँ होता है एग्जाम के बाद ब्रेक हार्ट हो जाता है भाई साहब, ब्रेक ब्रेक हो जाता है। क्या हो जाता है? हार्ट हो जाता है। हार्ट ब्रेक नहीं करेंगे, ब्रेक हार्ट हो जाता है, ठीक है ना। तो उनको क्या था, उनको दुख आया, अरे हमारा तो दिल टूट गया। इसका मतलब मैं समझा रहा हूं, इसका मतलब मैं समझा रहा हूं, अरे हमारा तो दिल टूट गया, अब तो हमारी जिंदगी खत्म हो गई। ये गलत है। अगर आपका एग्जाम में अच्छा नंबर नहीं आया तो आपका दिल नहीं टूटना चाहिए भाई, और अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे हम, और बेहतर लेके आएंगे। मेरा मतलब इसका है, ठीक है ना, मेरा मतलब इसका है, इसका है कि अगर आपको नहीं आ रहा है क्वेश्चन, हताश मत होइएगा पेपर में। अगर आप हताश हो जाएंगे तो उसमें आप सोचने में जितना दिमाग लगाएंगे उतने में आप कोई क्वेश्चन का आंसर कर लेंगे। तो इसलिए आप ये मत दिमाग लगाइएगा हमारा दोस्त यार पूरा कर लिया, हम तो कुछ नहीं कर पाए। शायद जो आपको नहीं याद है उसको भी नहीं याद रहेगा, उसको भी याद नहीं रहेगा। क्लियर है ना। बहुत सारे एग्जाम में हुआ था ऐसे कि एक टॉपर लड़का था, एक बहुत लो क्वालिटी का लड़का था, उसको लगा कि यार हमें यार क्वेश्चन का नहीं आया, इसका आंसर नहीं आ रहा यार, टॉपर वाला लड़का कर लिया होगा। तो फिर पता चलता है कि टॉपर वाले को भी वो क्वेश्चन नहीं आ रहा था। यानी कि कह सकते हैं कि जो नहीं कि जो क्वेश्चन आपको आ रहा है वो अगले वाले को नहीं आ रहा होगा। तो आप ये अपने दिमाग में मत बैठाइएगा, अपने ऊपर फोकस करिएगा, पूरा दिमाग आपके पेपर पे होना चाहिए, एकदम टेंशन फ्री होके बस ये सोचिए all is all is well, all is well, काम खत्म, पेपर दे दीजिए, पास हो जाएंगे, 33 नंबर आपको मिल जाएगा, 33 नंबर आपको मिल जाएगा। क्लियर है? रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, इसको आप लोग कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे है मानव नश्वर शरीर संसार में आकर किसकी खोज करता है। मानव जो है इस नश्वर संसार में आकर किसकी खोज करता है, तो मानव यहाँ पर आकर सुख की खोज करता है। देखिए यहाँ पे है, ऊपर देखिए यहाँ पे सुख भोग खोजते आए सब, यानी कि जो मानव है यहाँ पर आकर वो क्या खोज करते हैं, सुख की खोज करते हैं। तो यहाँ पे दूसरे का आंसर हो जाएगा मानव नश्वर संसार में आकर किस किसकी खोज करते हैं, सुख की खोज करते हैं। ऊपर देखिए, ऊपर है आपका, फिर यहाँ पे है, नीचे आएंगे, यहाँ पे है मनुष्य क्या है, मनुष्य क्या है, तो ऊपर देखिए यहाँ पे है, ऊपर देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आए तुम अपने सत्य खोज जग की मिट्टी के पुतले जन, यानी कि जो आ, जो मनुष्य है, यहां पर बताया गया है कि जो मनुष्य है, जो मानव है, यह एक मिट्टी का पुतला है जो क्षण भंगुर जीवन के साथ अंत में इसी मिट्टी में मिल जाएगा, इसी मिट्टी में मिल जाएगा। इसका मतलब है सत्य की खोज कौन करने आया है, सत्य की खोज कौन करने आया है, तो सत्य की खोज करने बापू आए हैं। प्रायः सभी प्राणी पृथ्वी पर जन्म लेकर सुख की कामना करते हैं, किंतु बापू ऐसे महात्मा हैं जिन्होंने धरती पर सत्य की खोज करने के लिए अवतार लिया है। यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि जो हमारे बापू जी हैं वो सत्य की खोज के लिए आए हैं, लेकिन जो सभी मनुष्य हैं वो सुख के खोज के लिए आए हैं, लेकिन बापूजी हमारे इतने महान हैं जो कि सुख के खोज के लिए आए हैं। बस रेखांकित पंक्ति व्याख्या कीजिए, अपने से कर लीजिएगा। उसके बाद यही है सब, दोबारा से हो गया, कोई बात नहीं। फिर भाई साहब लेखक का जीवन परिचय लिखने के लिए आएगा, किसका आएगा, लेखक का जीवन परिचय छापने के लिए आएगा, छाप लीजिए। 5 नंबर का आएगा जीवन परिचय। Doctor Hazari Prasad Dwivedi, professor ji Sundar Reddy, doctor APJ Abdul Kalam, सबका जीवन परिचय मैं पढ़ा दिया हूँ, नहीं पढ़े हैं तो जाके प्लेलिस्ट से पढ़ लीजिएगा, सभी का वहां पे आपको जीवन परिचय मिल जाएगा। मैंने वहां पर सभी का जीवन परिचय पढ़ा दिया है। और हाँ, आप लोग आप लोग अपने दोस्तों के पास यार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए, मुझे पता है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए यार, तो प्लीज़ आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने दोस्तों को भी बताया कि यार शिवम सर आ गए हैं पढ़ाने के लिए, हिंदी की बेस्ट से बेस्ट क्लासेस दे रहे हैं जो कि हमारे बोर्ड में आएगा 16 फरवरी के दिन। तो क्लास करना ना चूकिए, आपका ये यूट्यूब चैनल है, आपके लिए बनाया गया है, तो मुझे पता है कि आप लोग मन लगा के पढ़ाई करेंगे, मैं हूँ, चिंता करने की जरूरत नहीं है। Doctor Hazari Prasad Dwivedi, professor Sundar Reddy, doctor APJ Abdul Kalam, ये तीनों का याद कर लीजिए और कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। वैसे मैं नेक्स्ट जो क्लास आती है मैं उसमें जीवन परिचय कवर ही करता हूँ। फिर यहाँ पे उनकी किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख कृतियों का उल्लेख कीजिए। अधिकतम शब्द सीमा अस्सी शब्द है। पांच नंबर का है मैथिली शरण गुप्त, महादेव वर्मा, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध। तो मैं आपका कल हो सकेगा तो मैं दो जीवन परिचय अपलोड करूंगा, एक महादेव वर्मा का अपलोड करूंगा और ये एक ऊपर से मैं अपलोड कर दूंगा ये डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का। ये दो जीवन परिचय कोशिश करूंगा कि कल अपलोड हो जाए तो बेहतर रहेगा, ताकि आप बेहतर परफॉर्म मतलब अपना परफॉर्मेंस देकर आए बोर्ड एग्जाम में, आपको किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। बस यही हमारा एक एम रहता है कि आप अच्छे तरीके से चीज़ों को कर लीजिए और आपको किसी प्रकार से दिक्कत ना हो। उसके बाद आ जाइए पंचलाइट और बहादुर कहानी का सारांश। कथावस्तु अपने कथावस्तु का सार लिखिए, आप ध्रुव यात्रा कहानी का उद्देश्य लिखिएगा। आप देखिए मैं आपको समझा दे रहा हूँ, पंचलाइट कहानी का सारांश आप लोग समझिएगा। अब आप सब बंद करके केवल हमारे आवाज़ पर ध्यान दीजिएगा, कहानी के थ्रू समझेंगे। देखिए पंचलाइट क्या है, यह बिहार की एक पिछड़ी जनजाति की कहानी है। इसमें एक टोली रहती है, महतो टोली रहती है। उनमें क्या होता है कि वो लोग रामनवमी की रामनवमी का मेला होता है, गांव में देखे होंगे, जब मेला वाला लगते हैं तो हमारे घर लोग के लोग जाते हैं ना, घर के लोग जाते हैं। और जब घर के लोग जाते हैं तो क्या होता है, जब घर के लोग जाते हैं तो क्या होता है, घर के लोग जब जाते हैं वहाँ पे तो ये होता है कि भाई साहब घूमते घूमते हैं, खिलौना उलौना खरीद कर लेके आते हैं। क्या लेकर आते हैं, खिलौना उलौना खरीद कर लेके आते हैं, ठीक है ना। और उसी प्रकार क्या हुआ, जब जो आ, ये लोग थे, क्या नाम है इनका यार, हाँ महतो टोली वाले, जब रामनवमी के मेले में गए तो वहाँ पर उन्होंने पेट्रोमैक्स खरीद कर लेकर आए। क्या लेकर आए, पेट्रोमैक्स खरीद कर लेकर आए। अब घर पे लेकर आए तो जो मुखिया जी थे वो बैठते हैं शाम को पूजा पाठ करने के बाद कि अब चलिए यार इस पेट्रोमैक्स को जलाएं क्योंकि रात हो गई है, ताकि हम लोग पूजा पाठ कर सकें। अब पेट्रोमैक्स तो ला लिए, लेकिन जलाने वाला कोई था ही नहीं, यानी किसी को आता ही नहीं था जलाना। अब उसमें दो लोग थे, तीन लोग की बात करते हैं, मेन तीन लोग की भूमिका थी, मुनरी।
गुलरी, मुनरी और गुलरी, और एक थे गोधन। गोधन, अब ये गोधन कौन है? ये गुलरी का लवर है। गुलरी का क्या भाई साहब, ये लवर है। और गोधन, गुलरी क्या है? गुलरी मुनरी की माँ है। क्या है? माँ है, काकी है कह सकते हैं, काकी है, गुलरी की काकी है, गुलरी काकी है, मुनरी की काकी है, या फिर माँ है कह सकते हैं, काकी चलिए लिख दे रहे हैं। अब बात क्या होती है, जब वहां पर होता है कि अब इस पेट्रोमैक्स को कोई नहीं जला पाएगा, तो जो मुनरी होती है इसी बात का चतुराई उठाकर, मतलब जान गई कि अब कोई नहीं जला पाएगा, अब अगर गोधन जला दिया ना तो हमारा काम हो जाएगा। तो यही बात चतुराई से अपने पंचों तक पहुंचा देती है कि जो गोधन है वो पेट्रोमैक्स जला लेता है, उसको जलाना आता है। तो फिर जो लोग होते हैं वो पन वो गोधन को इनवाइट करते हैं कि भाई साहब आ जाइए और इस पंचलाइट को जला दीजिए। लेकिन उसके बीच स्टोरी क्या हुई थी कि इसको बुलाया क्यों गया, क्योंकि गुलरी जो है, गुलरी काकी, वो पंचों से शिकायत की थी कि गोधन जो है ना वो हमारे खरे के सामने से सलीम का गाना निकला गा कर निकलता है, ठीक है ना, यानी कि हमरे मुनरी को लाइन देता है, ठीक है ना, क्योंकि प्रेम करता था इससे। और और इसकी शिकायत जब गुलरी काकी कर दिए सरपंच से, तो सरपंच वाले कहेंगे नहीं ये गलत काम कर रहा है गोधन, ऐसा मत कर, किसी के घर से सलीम का गाना गाकर मत निकलो, एक काम करो तुम निकल लो इधर से। वो निकाल दिए थे गांव में से। लेकिन फिर पंचलाइट जलाना था, अब बात थी उनकी इज्जत की। अब गोधन आके पंचलाइट जला देता है। जब गोधन पंचलाइट जला देता है तो जो गांव वाले होते हैं उसको माफ़ कर देते हैं, माफ़ कर देते हैं क्योंकि वो इतना अच्छा काम करता है। और गुलरी भी खुश हो जाती, कहता है, बोलती है कि ऐसा दामाद तो नहीं मिलेगा अब हमें गोधन जैसा, यार इतना समझदार पढ़ा लिखा, क्योंकि समझदारी के आगे सब कुछ बहुत बड़ी, बहुत जो रूढ़वादिता होती है ना वो ख़त्म हो जाती है। पढ़ाई एक ऐसी चीज़ होती है जो आपकी पीढ़ी को अच्छे लेवल पे ले जाती है, तो आप पढ़िए और अच्छे लेवल पे आप ज़रूर पहुंचेंगे। तो फिर हो गया, फिर गुल मुनरी के साथ अपना गोधन सलीम का गाना गाता है, गुलरी उसको खाने बुलाती है, बस यही स्टोरी थी। बहादुर, बहादुर नेपाल का लड़का है। बहादुर क्या है? नेपाल का लड़का है, जो अपनी मम्मी के प्रताड़ना से तंग आकर वो घर छोड़कर शहर चला आता है। शहर में रहती है निर्मला, और निर्मला क्या करती है, अपने रिश्तेदारों के घर जाती हैं और वहाँ पर देखती हैं कि यार आ आराम है यहाँ पर, और यहाँ पे नौकर चाकर लगे हैं, और वही सब देखकर निर्मला भी चाहती हैं कि अब हमारे यहाँ भी नौकर आ जाएं और हमारा काम हो जाए। तो फिर निर्मला बहादुर को, को नौकरी पर रख लेती हैं। पहले तो बहादुर के साथ अच्छा व्यवहार किया जाता है, लेकिन बाद में इसके साथ गाली गलौज और मारपीट किया जाता है, और इससे तंग आकर बहादुर घर छोड़कर चला जाता है, नौकरी छोड़कर चला जाता है। और फिर ये घर वाले लोग पछताते हैं कि काश अगर बहादुर होता तो हमारा काम हो जाता। वही बात है ना अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, यानी कि अब पछताने से कोई लाभ नहीं है क्योंकि अब बहादुर जा चुका था। ठीक है, और ध्रुव यात्रा, वो ध्रुव यात्रा पर जाते हैं। हाँ, ये तो आप लिख ही लेंगे, इसको भी मैं नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करवा दूंगा। तो पठित खंड काव्य आप अपने अकॉर्डिंग लिख, लिख लीजिएगा, जैसे मुक्ति यज्ञ का आता है। हाँ, आपको करना रहेगा किसका, गांधी जी का, गांधी जी के बारे में वर्णन करना रहेगा। ये स्वतंत्र के, स्वतंत्रता के लिए बहुत ही ज़्यादा मतलब काम किए थे, देश प्रेमी थे, तो ये सब आप इनके बारे में लिख सकते हैं। तो अब आप अपने ज़िले के अकॉर्डिंग पढ़ लीजिएगा, अगर अभी तक नहीं पढ़े तो जाइए, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। मैंने पूरा पूरा मुक्ति यज्ञ, सत्य की जीत, जितने भी आपके खंड काव्य हैं मैंने पढ़ा दिया, जाके वहाँ से आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है ना। उसके बाद नीचे आ जाइए, आ, नीचे आ जाएंगे आपके संस्कृत वाले हैं तो संस्कृत का ये आर ये भाग कर लीजिएगा। ये बार बार रिपीट किया जा रहा है, काम करिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या फिर जो आप क्वेश्चन बैंक लिए है ना उसमें टिक लगा लीजिए, उसमें टिक लगा लीजिए, ये वाला तैयार कर लीजिएगा। यहाँ के आप, यहाँ से क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएगा, ये ट्रिक लगा लीजिए, ये ट्रिक के साथ सॉल्व करना है, साथ ही साथ टिक लगा लीजिए, ठीक है ना। यहाँ से क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकते हैं। और एक ये वाला महामना मालवीय वाला, ये भी आप टिक लगा लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आपके पेपर में फंस सकते हैं भाई साहब, इसलिए आप इसको तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद श्लोक वाला आप तैयार कर लेंगे, यहाँ पे श्लोक वाला है तो यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बनते हैं, आप तैयार कर लेंगे। ये वाला श्लोक वाला है, क्लियर है, इतना हो गया। नीचे चले आएंगे, अब यहाँ पे है मुहावरे और लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिखकर आप वाक्य प्रयोग कीजिए, आपको दो नंबर मिलेगा। जो मुहावरे हैं और लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिख के आपको वाक्य प्रयोग करना है। जैसे का, जैसे यहाँ पे है आंखों का तारा होना, यानी कि अति प्रिय होना, अति प्रिय होना, आंखों का तारा होना है, आप लोग मम्मी पापा के आंखों के तारे हैं, ठीक है ना, बस वाक्य प्रयोग हो, लिख देना, हम लोग मम्मी के आंखों का तारा है, काम खत्म हुआ, हम लोग मम्मी पापा के आंखों के तारे हैं। नकल में, सॉरी, नाक में नकेल डालना, नाक में नकेल डालना, इसका क्या हो जाएगा, नियंत्रण में रखना, नियंत्रण में रखना। अब क्या लिखेंगे, जब से ये नए प्रधानाध्यापक जी आए ना तब से सभी बच्चे नियंत्रण में हो गए हैं। जब से ये प्रधानाध्यापक जी आए ना तब से सभी बच्चे नियंत्रण में हो गए हैं। अपने से आप वाक्य प्रयोग करके लिखना है, आप अपने से बनाइएगा, क्लियर है ना। सावन हरे न भादो सूखे, जैसे के तैसा रहना, जैसे के तैसे रहना। अरे यार पूरा गुरुजी पढ़ाई के चले गए, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं समझे यार, जैसा का तैसा ही प्रश्न है। बात समझे ना, गुरुजी पूरा सिलेबस खत्म करवा दिए, पूरा पढ़ा के चले गए, लेकिन अभी तक सिलेबस का जस का तैसा है। न सावन हरे न भादो सूखे। मक्खन लगाना, खुशामद करना, खुश करना। यार मोहन ना गणित में अच्छा नंबर लाने के लिए ना प्री बोर्ड में वो गुरुजी को मक्खन लगाता है। बात समझ आ रहा है ना? ऐसे ही आप करिएगा और ये जो छोटे छोटे चीजें होती ना आपको याद हो जाती है। और मैं आपको याद कराने यहाँ पे आया हूँ, आपको बोर करने नहीं आया हूँ, टाइम बर्बाद करने नहीं आया हूँ, समझ आ रहा है ना? चलिए चलिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए। साक्षरा का संधि विच्छेद है। यार मजा आती है यार आपके साथ, पता नहीं क्यों लगता है, मतलब ऐसा लगता है यार जब तक आपसे फेस टू फेस ना पढ़ाए ना मजा नहीं आता। मतलब आपसे आते हैं यार, बात होती है थोड़ी सी। हालांकि यहाँ पे कोई नहीं है, देखेंगे तो ये इस समय रात का देखेंगे तो साढ़े ग्यारह बज रहा है, देख लीजिए रात को साढ़े ग्यारह बजे ये मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ और मैं सुबह छः बजे प्रीमियर करता हूँ। आप, आप सुबह हमसे आप मुलाकात कर रहे हैं, तो हम रात भर वीडियो शूट करते हैं और दिन भर आपको वीडियो देते हैं और ये एनालिसिस करते हैं ना कि यार कौन सा क्वेश्चन आपके बोर्ड में आ सकता है और कौन सा सही रहेगा, क्योंकि आप ऐसे क्वेश्चन को पढ़ के जाइए जो बोर्ड में है, ऐसे क्वेश्चन को मत पढ़े जो बोर्ड में आए ही नहीं, कोई मतलब नहीं है ना। तो आप बस उसी क्वेश्चन को पढ़िएगा जो आपके बोर्ड में आए, ऐसे क्वेश्चन को मत पढ़िए जो बोर्ड में ना आए। तो यार लाइक बनता है, क्योंकि आपके लिए रात में बारह बजे रात यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं, तो आपके लिए हो रहा है मेहनत ना, तो इसलिए यार लाइक कर दीजिएगा, चैनल को यार सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज। आप चाहे अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा बोर्ड के बाद, लेकिन अभी के लिए आपको सब्सक्राइब करके रखना है। साक्षरा का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? सधन अक्षर, साधन क्षर, साच धन रह, से धन क्षर। तो साक्षरा का यहाँ पे संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? साक्षरा का संधि विच्छेद हो जाएगा आपका सधन अक्षर। सधन अक्षर क्या हो जाएगा? साक्षरा का संधि विच्छेद हो जाएगा। ये तीन नंबर का आएगा आपके बोर्ड में। नरेंद्र का संधि विच्छेद क्या होगा? नरेंद्र का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? नरधन इंद्र, नराधन इंद्र, नरधन इंद्र, नरेधन इंद्र। नरेंद्र का संधि विच्छेद क्या हो जाए आपको बताना है। सेकंड का राइट ऑप्शन हो जाएगा ए वाला, यानी कि अ वाला, नरधन इंद्र। नरधन इंद्र का क्या हो जाएगा? नरेंद्र हो जाएगा। इसमें कौन सी संधि है? तो इसमें गुण संधि है। कौन सी संधि है? गुण संधि है। स्वागतम का संधि विच्छेद क्या होगा? स्वागतम का संधि विच्छेद।
क्या होगा? सुधन आगतम, सुआधन गतम, सुधन आगतम या स्वधन गतम। तो सुधन आगतम, सुधन आगतम क्या हो जाएगा? स्वागतम का संधि विच्छेद हो जाएगा। सुधन आगतम, स्वागतम का संधि विच्छेद हो जाएगा। इसमें यण संधि है। कौन सी संधि है? यण संधि है, यण संधि है। उसके बाद नीचे आ जाइए। अब आपको यहाँ पे विभक्ति और वचन बताना है, विभक्ति और वचन बताना है, दो नंबर का मिलेगा। आत्मने शब्द में विभक्ति और वचन है, आत्मने शब्द में विभक्ति और वचन है। चतुर्थी विभक्ति एक वचन, पंचमी विभक्ति द्विवचन, द्वितीया विभक्ति बहुवचन, सप्तमी विभक्ति बहुवचन। तो आत्मने शब्द में विभक्ति और वचन है। पहला का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? पहला का राइट ऑप्शन ये हो जाएगा, चतुर्थी विभक्ति एक वचन हो जाएगा, चतुर्थी विभक्ति एक वचन हो जाएगा। उसके बाद है यहाँ पे नामना शब्द में विभक्ति और वचन है, नामना शब्द में विभक्ति और वचन है। तृतीया विभक्ति एक वचन, प्रथमा विभक्ति द्विवचन, चतुर्थी विभक्ति एक वचन, षष्ठी विभक्ति बहुवचन। तो नामना शब्द में विभक्ति और वचन आपको बताना है। थर्ड का राइट आंसर हो जाएगा आपको ए वाला, तृतीया विभक्ति एक वचन। तृतीया विभक्ति एक वचन क्या हो जाएगा? नामना शब्द में विभक्ति और वचन हो जाएगा, नामना शब्द में विभक्ति और वचन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे है निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चुनकर लिखिए। निम्नलिखित शब्दों का सही अर्थ चुनकर लिखना है। श्रवण और श्रमण, श्रवण और श्रमण। तो श्रवण मतलब होता है, श्रवण मतलब क्या होता है? श्रवण मतलब याद कर लीजिए कान होता है। क्या होता है? कान होता है। श्रवण मतलब क्या होता है? भिक्षु होता है। क्या होता है? भिक्षु होता है। तो कान और भिक्षु, श्रवण और समन का क्या हो जाएगा? कान और भिक्षु हो जाएगा। अंश और अंश, अंश और अंश, अंश का क्या हो जाएगा? हिस्सा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हिस्सा हो जाएगा। और अंश का क्या हो जाएगा? सॉरी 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 हाँ, अंश का क्या हो जाएगा? हिस्सा हो जाएगा। अंश का क्या हो जाएगा? ये वाले अंश का कंधा हो जाएगा, ये वाले अंश का कंधा हो जाएगा, और ये वाले अंश का क्या हो जाएगा? हिस्सा हो जाएगा, हिस्सा हो जाएगा लाडलो। तो कंधा और हिस्सा, कंधा और हिस्सा हो जाएगा। नीचे आ जाएंगे, एक शब्द के दो और सही अर्थ लिखना है। अंबर, चपला, जड़। हम आपको तीनों तीनों करवा देंगे। अंबर का क्या होता है? वस्त्र होता है, वस्त्र अर्थात कपड़ा होता है। और क्या होता है? आकाश होता है। वो अंबर, अंबर का एक गाना भी है, नहीं गाएंगे नहीं तो कॉपीराइट मिल जाएगा। आकाश हो जाएगा, क्या हो जाएगा? आकाश हो जाएगा। चपला का क्या होता है? चंचल स्वभाव की स्त्री, स्त्री लड़की कुछ भी बोल दीजिएगा, चंचल स्वभाव की स्त्री, ठीक है। और चपला का मतलब क्या होता है? बिजली होता है। क्या होता है? बिजली होता है। जड़ का क्या होता है भाई साहब? जड़ का होता है आधार, स्थल और आश्रय। क्या होता है? आधार, स्थल और आश्रय हो जाएगा। उसके बाद नीचे आएंगे, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक सही शब्द का चयन कीजिए। अनुकरण करने योग्य, अनुकरण करने योग्य क्या हो जाएगा? अनुकरणीय हो जाएगा। अनुकरण अन, करने योग्य की हम लोग क्या बोलते हैं? अनुकरणीय बोलते हैं। जो अनुकरण करते हैं उनको क्या बोलते हैं? अनुकरणीय बोलते हैं। नीचे आ जाएंगे, वन में रहने वाला, वन में रहने वाला क्या बोला जाता है? जो वन में रहते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? नोट कर लीजिए, वन में रहने वालों को हम लोग बोलते हैं वनवासी। क्या बोलते हैं? वनवासी बोलते हैं। नीचे आ जाइए, दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखना है। महादेवी वर्मा विद्वान कवित्री थी, महादेवी वर्मा विद्वान कवित्री थी, महादेवी वर्मा विशुद्धि। क्या करेंगे विद्वान के स्थान पे? वी वी दूसी, यही तो है ना, हम्म, विदुषी कवित्री थी, विदुषी कवित्री थी, क्योंकि यहाँ पे विद्वान किसी मेल के लिए कैंडिडेट के लिए बोला जाता है, बोला जाता है और विशुद्धि फीमेल के लिए बोला जाता है। अध्यापक कक्षा में पढ़ा रही हैं, अध्यापक कक्षा में पढ़ा रही हैं, इसका क्या हो जाएगा? अध्यापक कक्षा में पढ़ा रहे हैं, रही के स्थान क्या हो जाएगा? रहे हो जाएगा, रहे हैं। तुम मेरे से मत बोलो, तुम मेरे से मत बोलो, मेरे से क्या हो जाएगा? तुम मुझसे, तुम मुझसे मत बोलो, तुम मुझसे मत बोलो। मैं लड़के को पढ़ाया हूँ, मैं लड़के को पढ़ाया हूँ, मैं लड़के को पढ़ाया हूँ, मैं मैं लड़के को पढ़ाया हूँ, लिखूंगा मैंने लड़के को पढ़ाया है, मैंने लड़के को पढ़ाया है, है क्या हूँ के स्थान पे है हो जाएगा, मैं के स्थान पे नहीं हो जाएगा, मैंने लड़के को पढ़ाया है। उसके बाद यहाँ पे है श्रृंगार, अनुप्रास और दोहा, रस, छंद, अलंकार, तो ये तो मैं कई बार पढ़ा चुका हूँ। भाई साहब आप कहेंगे, कमेंट करेंगे तो मैं आपको पुनः पढ़ा दूंगा, रस, छंद, अलंकार मैं आपको दोबारा पढ़ा दूंगा। चलिए हम लोग श्रृंगार रस को देख लेते हैं। किसी काव्य या कविता को पढ़कर सुनकर आश्रय के मन में अस्थायी भाव, रत के जागृत होने पर भी भाव, अनुभाव और संचारी भाव का संयोग होता है, जिसे हम लोग श्रृंगार रस कहते हैं। शांत रस क्या होता है? संसार की निस्सरता अथवा नश्वरता का अनुभव कर चित्त में वैराग्य उत्पन्न हो जाता है। जब हम किसी चीज को अगर नश्वरता देखते हैं, जैसे कोई अगर हम लोग व्यक्ति, कोई अगर व्यक्ति की जब मृत्यु हो जाती है तो हम लोग देखते हैं तो आता है यार कि अब जीवन में कुछ भी नहीं है, जीवन कुछ भी नहीं है यार, खत्म हो गया। <laughs> ऐसा फीलिंग आती है ना, जब ऐसा फीलिंग आ जाए तो समझ लीजिए शांत रस है। अनुप्रास अलंकार और रूपक अलंकार आपको बताना है तो आप याद कर लिए होंगे। अनुप्रास अलंकार, रूपक, रूपक अलंकार क्या होता है? जहां उपमेय में उपमान का आरोप हो, लिख दीजिएगा, जहां उपमेय में, उपमेय में क्या हो, उपमान का, उपमान का आरोप हो, क्या हो, आरोप हो, वहां पर उपमा अलंकार होता है, सॉरी रूपक अलंकार होता है। नीचे चले आइए लाडलो, दोहा छंद और सोरठा छंद का लक्षण और उदाहरण दीजिए। दोहा छंद अथवा सोरठा छंद का लक्षण और उदाहरण देना है। इसका क्या हो जाएगा, याद कर ही लेंगे। या दोहा एक अर्धसममात्रिक छंद होता है, इसमें प्रथम और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं और द्वितीय और चतुर्थ चरणों में क्या होती हैं, सम मात्राएं होती है। क्या होती हैं, सम मात्राएं होती हैं। इसको कर लेंगे। फिर यहाँ पे पत्र लेखन आएगा, मैं सुबह इस, इस पर वीडियो बना दूंगा पत्र लेखन पर, चिंता मत करिएगा। अथवा गांव की सफाई है तो आप एक आवेदन पत्र लिखिए। फिर यहाँ पे आपका निबंध आएगा नौ नंबर का, क्या आएगा, नौ नंबर का आपका निबंध लेखन आपके बोर्ड में पूछा जाएगा। किसमें आएगा, बोर्ड में पूछा जाएगा। क्लियर है ना? तो आप उसको आप लोग रट ही लेंगे, इसको आप लोग क्या करेंगे, रट ही लेंगे। तो ये तो इतना ज़्यादा वो नहीं है, और तो इसको आप लोग तैयारी कर लेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट वाला है। हम काम करेंगे, कल हो सकेगा मैं कम से कम तीन तीन आपका निबंध लेखन खत्म करूंगा, तीन निबंध लेखन एक वीडियो में समाप्त करने की कोशिश करूंगा, ताकि आपका पूरा निबंध भी तैयार हो जाए और आप अच्छे से पढ़ भी लीजिएगा, ठीक है ना। तो इसमें मैंने पूरा पूरा पेपर खत्म किया है। 2022 का कौन सा सेट है आप खुद देख लीजिए। 2022 का मैंने यहाँ पे DU सेट को ख़त्म किया है, ये 2022 का है। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अब अगला देखेंगे, और आप इंतजार कीजिए, अच्छी वीडियो आएगी। और इस वीडियो का आप पूरा पढ़िएगा, दोबारा से पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप पिछले साल के पढ़ लेंगे ना तो आपको तैयार हो जाएगा, कोई चीज़ अन्य आपको पढ़ने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। यार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसका Pdf मैं Telegram channel SKM student भेज दूंगा, जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।